चलो बच्चों अब हम इस पार्ट के सब्दर्थ पढ़ते हैं बर्तमान जो समय चल रहा है प्रिजेंट युक्ति उपाय टैक्टिक ललाट मस्तक फोरहेड बिनीद नम्र कॉर्टियस देथ राक्छस मौंस्टर कटार नुखीला अस्त्र अनुभाव महसूस करना एक्स्पीरियन्स राह मार्ग रास्ता पात त्याग छोड़ना सेक्रिफाइस भय डर फियर त्रस्त दुखी परिशान अफेक्टिड बिक्राल भैंकर होरिवल धीरज धैर पेसंस प्रेम पूर्वक सुर्त लेखे तू प्रेम पूर्वक बिक्राल अनुभाव द्रश्टी त्रस्त महात्मा बुद्ध अंगुली माल भयंकर विश्यवाश अब बच्चों हम मौकिक पुर्शन अतर पड़ते हैं कौंसल प्रदेश के राजा का क्या नाम था? कौंसल प्रदेश के राजा का नाम प्रसेंजित था? पहरेदान ने महत्मा बुद्ध को जंगल में प्रिविश्य करने से रोकने के लिए क्या कहा? पहरेदान ने महत्मा बुद्ध से कहा कि महाराज उधर भेंकर डाको अंगली माल रहता है उससे प्राणों को खतरा है किर्पया उधर ना जाएं अंगली माल महत्मा बुद्ध को देखकर चकित क्यों हो गया? महात्मा बुद्ध अन्न लोगों के समान अंगली माल को देखकर तनिक भी घबराये नहीं इसलिए अंगली माल चकित हो गया महात्मा बुद्ध किसे बोले मैं तो ठहर गया तूँ कब ठहरेगा महत्मा बुद्ध ने अंगुली माल को कहा मैं तो ठहर गया तो कब ठहरेगा लिकित प्रश्णों के उत्तर महत्मा बुद्ध अंगुली माल से क्यों मिलना चाहते थे अंगुली माल को अहिंसा का उपदेश दे कर उसे सच्चा ग्यान कराने के लिए बुद्ध अंगली माल से मिलना चाहते थे उसे सही दिसा दिखाना चाहते थे अंगली माल डाकू के सुभाव का बार्ण करो अंगली माल भेंका डाकू था उसने एक हजार आदमियों को मारने की पितिग्या की थी इसके लिए वह जिसका भी बद करता तो उसकी एक अंगली काट लेता वह हिंसात्मक प्रकती का इंसान था हिंसा नर्दैता असांती आदियाब कुण उसमें बिद्द्यमान थे अहिंसा की बिजय किस प्रकार हुई बिस्तार से लिखो महात्मा बुद्धे ने अंगली माल को प्रेम अहिंसा और सांती का उपदेश दिया अंगली माल को सत्य का ज्यान हुआ और वह भेंकर ड्गुषे अच्छा इंसान बन गया उसने हिंसा आत्याकर अहिंसा को अपनाया इस कहानी से आपको क्या पिरणा मिलती है इस कहानी से ऐसे च्छा मिलती है कि सज्चन प्रतिकूल परिस्थितियां बदल देते हैं प्रेम से घरणा को जीता जा सकता है दिये गए प्रशनों के लिए उत्तर का सही विकल्प चुनिये कौसल प्रदेश की राध्थानी का नाम क्या था? स्रावस्ति किसने सुचा आदमी आदमी को क्यो मारता है महत्मा बुद्ध? महत्मा बुद्ध ने अंगली माल को क्या उप्देश दिये? सांती प्रेम दया का अंगली माल किसका सिस्थ बन गया? महत्मा बुद्ध का निम लिखे सब्दु का अपने बाद के मैं प्रियों करो दया, गरीबों पर दया करो बिक्राल, उहे बिक्राल मूर्ती सामने आगई धीरज, धीरज से काम लो प्रजा, प्रजा की रक्षकन्ना राजा का करतब है किसी काम का करना या होना किरिया कहलाती है नीचे लिखे अनुच्छित मैंसे किरिया और संग्या सब्द छान कर नीचे दी गई जगहें मैं लिखो तो हमारे संग्या क्या क्या होंगे बर्शा, आश्मान, शूर, नील गगन, इंद्रधन, चिडिया, बिदिद, बैट बॉल और किरिया क्या होगी हो गया था, रहना रहाद था, दिखाई दे रहाद, सुनाई देने लगी बुलाने गया और गया कोश्टक की सहायटा से दिये गए सब्दों के लिंग बदलो राजा का रानी, राजकुमार का राजकुमारी, हिरन का हिरनी, शम्राट का शम्रागी नीचे दिये गए सब्दों मैंसे संग्या, बिसेशन, और किरिया सब्द छाट कर अलग लिखो अंगुली क्या है? संग्या, दयालू क्या है? बिसेशन, भेंकर क्या है? बिसेशन, अच्छा क्या है? बिसेशन, तहरजा मतलब किरिया, काट दूँगा मतलब किरिया, मजबूत मतलब बिसेशन झाल झाल